किसे पहले के वीडियो में हमने एक पेंडर को डॉणडोड की था और फिर हमने एक फोल्डर को एक्श्टाइक करना भी देखा था एक्श्टाइक करने के बाद हमें qEW बनाना होता है तो qEW फोल्डर के बनाते हैं आज हम उसे देख लेते हैं मेरे पास यह folder है जिसमें मैंने इस folder को एक्स्टाइक किया है मैं extract करना फिर से बता देता हूं तो यहां पर select करेंगे और इसे delete कर देंगे इस पर right click किया जा सकता है और extract to work पर click किया जा सकता है तो एक folder मेरा radio हो जाता है अब मैं इसे double click करता हूं उसके बाद और double click करता हूं तो यह file open हो जाएगी इनेबर content पर click करेंगे यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपके सामने यह view Q ready है यह item rate का वियोक्य है तो आज हम यह देख रहे हैं कि item rate का वियोक्य को कैसे फिल करते हैं यहां पर सबसे पहले contactor का नाम लिखा जाता है तो मैं यहां आपना नाम लिख देता हूं आपका registration certificate में जो नाम होता है वही यहां पर type करना होता है अगर अलग नाम होगा तो हो सकता है कि आपको reject कर दिया जाए यहां पर item rate होने की वज़ा से यहां पर आपको हर जगे कुछ न कुछ amount डालनी जरूरी होती है हम यह dummy बर रहे हैं हमारा कोई original नहीं है इसलिए हम यहां पर एक अंदाजे से amount डाल सकते हैं तो इसका और इसका calculation करके यहां पर amount आ गई है अगर मैं यहां पर click करूँ और इंटर करूँ और उसके बाद मैंने एक type किया तो देखो यहां पर यह amount यहां पर आ जाती है item जो rate का भी okay होता है इसमें आप कोई भी call cell नहीं छोड़ सकते हैं तो यहां पर मैं एक dummy है हमारा इसलिए अंदाजे से यहां पर मैं type कर रहा हूं यहां पर हम type कर देते हैं type करने का तरीका यह है कि सिर्फ इस पर single click करना होता है और यहां पर type कर देना होता है इस तरीके से हम type कर रहे हैं और इस तरीके से हम टाइप कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पर कुछ ने कुछ एमौण रा जाते हैं और यहाँ पर यह चीज़े नजर आती है हमें उसके बाद क्या करना होता है यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूं की बूर से मैं Ctrl प्रेस करें ऊसके बाद इसमें कोई भी चेंजेंच नहीं करना है कंटिन्यू करना है और यहाँसे बंद कर देना है यहाँ पर मैं Dols झेर कर रहा हूं दूपार डबल किलिक करना है जब आपने दोबारा उसे डबल क्लिक करके ओपन किया तो देखो यहाँ पर जो दूसरी चीजे थी इनेबल वगरा की वो नहीं आई है आपको जो पांटेक्टर का नामे वो चेक कर लेना होता है इसी तरह किसे यह चीजे भी चेंज कर लेनी होती है साथी साथ आपको यह टो और इसी तरीके से यह जो हमारी शीट है इसका नाम भी हम चेंज नहीं कर सकते हैं अगर हमने नाम चेंज किया तो यह फाइल अपलोड नहीं होगी शीट का नाम चेंज होने से फाइल अपलोड नहीं होती है इसी तरीके से अगर हमने इसे सेव एस किया तो भी यह फाइल अ तो देखिये यहाँ पर नाम मिलेगा और आपने जो चीज़े यहाँ पर फिल्ड किये वो मिलेगी अब मैंने कोई चिंजस नहीं किया है इस पर मैं क्लिक करता हूँ डोन सेव करता हूँ अब यह फाइल मैं अपलोड कर सकता हूँ साथी साथ यह भी चीज़ याद रखना है कि यह फाइल का नाम भी हम चेंज नहीं कर सकते हैं अगर हमने फाइल का नाम चेंज किया तो भी यह फाइल अपलोड नहीं होगी